नमस्कार इस वक्त आप डी टीवी नीज देख रहे हैं अजी कोली के साथ मैं आपको बता दूँ अभी अमारी मौजूद की नगर कस्वे में है और नगर कस्वे के बाबा साथ भीमरा अंबेड कर जी के पारक में है यहां मेरे साथ बहुजन समाद दली समाद जुड़ा है औ प्रकास अवेश जी प्रकास अवेश जी मेरे साथ है अमबेश प्रकास अमबेश मेरे साथ है और बताना चाहेंगे यहां वो नगर पाली का के उपचियर मैन भी है साती लोग यहां जुड़े हैं इखटे हुए हैं मेटिंग की गई है इसका मुख्यम उप्धिष से क्या तक क्यों इस मिटिंग का इसारी बात हम करेंगे उप चेर्मेंट साब से बहुत-बहुत स्वागत है आपका सब्सक्राइब आज यह मिटिंग की गई नौ अप्रेल को तो किस उपलक्ष में इस मिटिंग का आएजन किया गई देखिए आज यह सर्व समाज की मिटिंग की गई है जिसमें जाटो समाज के अतरिक हरीजन समाज कोली समाज खटिक समाज सभी ने इस शोवा यात्रा में बढ़ चटकर भाग लेने का मन बनाया है और इससे पूर्व सभी समाज यहां है लोगों से क्या उम्मीद आप लगाते हैं लोग यहां पहुंचें हमारा सभी से जाटों है कि एक भव रूप से यह निकाली जा है और जिसमें बाबा साब के विचार हैं उनको आगे सीरा के बढ़ाया जाएं को कैसे बढ़ाया सकते हैं उनकी जो सोच है और सोच के ऊपर आगे बढ़ करके कैसे समाज उनल्वी करें इसी उप्लक्ष में एक भवव सब्सक्राइब कर दिए और विश्रतिती और के रूप में और अद्दक्स तक रूप बुला जा रहा है लगातार बादशीत आपने की प्रिशास ने हमें प्रविशन के लिए सब्सक्राइब कर दिया है और कल में पर्मिशन मिल जाएगी जाटो समाज के अदेख शेंसे भी बात करेंगे जिनके अदेख सामें इस प्रोग्राम को रखा गया है आज इस मीटिंग का आविजन क्या गया जैए जैसे आविश्रति यह कि हम सभी वर्ग से हमारे जो दलित के जितने भी आदमी है जिन सबन को बलाया गया है और सबन की राते मीटिंग कर की गई है और सबन की सहमती से जहनती में बड़े सोक साकत्ते निकाली जाएगी तो उनते कल हमको अनुमती मिल जाएगी तो इस हिसाब से हम बढ़ान चाहते हैं कि सभी को यही मैसेज है कि 14 अप्रेल को सभ्यान अगर को जिए धन्यवाद लेकर आज 9 अप्रेल के दिन यह प्रोग्राम रखा गया इस मीटिंग का आउजन किया गया बाबा भीम्राव अंबेटकर जी के समार्क पर यहीं उनका मीटिंग किया जाना है 14 अप्रेल को जिनका मुत्तव है बाबा साब का उस जनम मुत्तव के अउसर पर नगर में नगर कस्वे में एक भव्य यात्रा निकाली जाएगी विचार गोश्टी यहां रखी जाएगी प्रोग्राम रखा जाएगा तो सभी के लिए इस अंदेश है कि जो भी दलिस समाज पर अन्य समाज के ल धन्यवाद